हाय एवरीवन, हम लोग पढ़ रहे थे लैंड एंड वाटर रिसोर्सेज, जिसमें से मैंने आपको लास्ट क्लास में फ्लड एंड ड्राउट के बारे में बहुत ही अच्छे से डील किए थे। I hope आपको वो सारे लेक्चर समझ में आए होंगे। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं एक रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि अगर आप तक मेरी वीडियोस पहुँच रही है तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, क्योंकि मैं चाहती हूँ कि मेरे काम बहुत लोगों तक पहुँचे। और एक रिक्वेस्ट और भी है कि अगर आपको वीडियोस अच्छे लग रहे हैं तो मेरे लिए बस एक सब्सक्राइब तो बनती है। ओके, I hope आप मुझे सपोर्ट करोगे। तो आज हम पढ़ेंगे WATER HARVESTING MEASURES। ये बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। और सबसे अच्छी बात है कि बुक में बहुत ही ज़्यादा पिक्चर्स के थ्रू इसे अच्छे से क्लैरिटी के साथ समझाया गया है। तो मैं भी आपको बहुत ही अच्छे से समझाऊंगी। तो फिर बहुत हो गया, मैं बहुत बोल लिया, अब मैं आपको टॉपिक के बारे में बताती हूँ। तो इंपॉर्टेंट मेजर्स क्या हो सकते हैं वाटर को कंजर्व करने के। वाटर कंजर्व करना क्यों ज़रूरी है फ्रेंड, ये मैंने आपको प्रीवियस के लेक्चर में बहुत ही अच्छे से क्लियर बताए थे। तो सबसे बड़ा रीज़न क्या है वाटर को कंजर्व करने का? सबसे पहले कि मानसून फेल हो जाता है, तो बहुत सारे ऐसे एरिया हैं जहाँ पे क्या होते हैं, ड्राउट आ जाते हैं, है ना। ड्राउट आ जाना एक सबसे बड़ा रीज़न हो सकता है कि हमें वाटर को कंजर्व करना है। दूसरी, हमारी जो फ्रेश वाटर प्रेजेंट है वो 1% से भी कम है, लेकिन उस 1% में भी बहुत ही ज़्यादा क्या है, पॉल्यूशन है। तो ये पॉल्यूशन को कम करने के लिए या फिर सही और सेफ ड्रिंकिंग वाटर के लिए, इरिगेशन के लिए वाटर को कंजर्व करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो सबसे पहले बात करेंगे WATER HARVESTING की। WATER HARVESTING जो है ये बहुत ही इफेक्टिव मेजर है ड्रॉट और वाटर शॉर्टेज को कम करने के, है ना। और सबसे अच्छा तरीका क्या है वाटर हार्वेस्ट करने का, कि rain water harvesting measures को यूज़ करना। क्या यूज़ करना? Rain water harvesting measures. I hope इनके बारे में आप तो बहुत ही अच्छे से जानते होंगे। तो कुछ मेजर्स दिए गए हैं बुक में जिससे हम वाटर को हार्वेस्ट कर सकते हैं। तो सबसे पहला मेजर्स है कि capturing run off from roof tops. Roof top पे जितने भी रन ऑफ यानी कि वाटर का फ्लो होता है उसे क्या कर सकते हैं हम, कैप्चर कर सकते हैं एक टैंक में, है ना, या फिर कोई भी ऐसा एरिया में जहाँ पे हम वाटर को क्या कर सकते हैं, एक जगह पे हार्वेस्ट करके रख सकते हैं। दूसरा है capturing run off from catchment. Catchment का मतलब क्या है कि अगर कहीं पे नदियाँ बह रही है तो वहाँ से कुछ वाटर, है ना, वाटर कभी एक्सेस में हो जाते हैं लाइक फ्लड के टाइम पे, तो वहाँ से हम क्या कर सकते हैं, वाटर को एक, अ, ऐसे प्लेस पे हार्वेस्ट करके रख सकते हैं। फिर है capturing seasonal flood waters from local streams in ponds and reservoirs. वही है कि पहला में क्या कहा गया कि कैचमेंट यानी कि रिवर का बहाव जहाँ से हो रहा है वहाँ से कुछ पानी स्टोर कर लेना, और फिर सेम बात कहा जा रहा है कि फ्लड वाटर को स्टोर करना। अब फ्लड वाटर आएंगे तो क्या करेंगे, वो रिवर से कुछ ज़्यादा एरिया में फैल जाएंगे, तो वही फ्लड वाटर को क्या करना है, कुछ जगह पे स्टोर करके रख लेना है।
ठीक है। फिर कहा जा रहा है कि conserving water through watershed management. Watershed मतलब क्या हुआ कि हमें अपने घर में ही एक वाटर शेड बना लेना है और उसमें वाटर को कंजर्व करके रखना है, ठीक है। I hope इतना क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट है कि ये टेक्निक जो होती है, ये टेक्निक हमें कुछ पर्पस को अचीव करने में हेल्प करेंगे। कैसे कैसे? तो सबसे पहले हमारे पास क्या होगा, प्रोवाइड ड्रिंकिंग वाटर। हमारे पास पीने के लिए पानी होगा, है ना। सबसे बड़ा स्कार्सिटी जो है वो क्या इफेक्ट करता है कि हमें पीने के लिए पानी ही नहीं मिलते। तो सबसे पहला जो ड्रिंकिंग का है पर्पस, ये फुलफिल हो गया। दूसरा सबसे बड़ा क्या है, इरिगेशन, है ना। तो हमारे पास इरिगेशन के लिए प्रॉपर फैसिलिटी हो गया, जिसमें हम क्या करते हैं, वाटर को कंजर्व करते हैं। अब वो वाटर को कंजर्व किया हुआ क्या कर सकते हैं, उसे इरिगेशन में यूज़ कर सकते हैं। फिर है इंक्रीज ग्राउंड वाटर रिचार्ज। इससे क्या होगा, हमारे जो ग्राउंड वाटर है वो क्या होंगे, रिचार्ज हो जाएंगे, है ना। क्योंकि हम क्या कर रहे हैं, वाटर को एक पर्टिकुलर एरिया में कंजर्व कर रहे हैं, वो वेस्ट नहीं हो रहे हैं, तो उससे ग्राउंड वाटर भी क्या होंगे, रिचार्ज होंगे। ओके, इससे एक और चीज़ हो सकता है कि हमारे जो फ्लड हैं या फिर एक्स्ट्रा जो वाटर डिस्चार्ज होते हैं वो सारे क्या होंगे, कम हो जाएंगे, है ना। तो ये क्या होंगे, ओवरलोडिंग से बचाएंगे, है ना। जब एक्सेस वाटर आ जाता है तो क्या होता है, वाटर का फ्लो हो जाता है इधर उधर, डिस्चार्ज हो जाते हैं, बहुत ही गंदा लगता है देखने में जब बारिश के मौसम आते हैं। तो ये क्या करेंगे, ओवरलोडिंग को कम करेंगे, ठीक है। फिर है reduce sea water ingress in coastal area. क्या कहा गया इसका मतलब कि अगर वाटर का फ्लो ज़्यादा हुआ तो वो रिवर के थ्रू कहाँ जाएंगे, कोस्टल एरिया में। तो उससे क्या होगा, वाटर का फ्लो ज़्यादा हो जाएगा सी में, तो वहाँ पे भी क्या हो सकते हैं, चांसेस हो सकते हैं फ्लड के, या फिर और भी बहुत सारे रीज़न हो सकते हैं। तो ये क्या करते हैं, रिड्यूस करते हैं what, sea water, reduce sea water ingress in coastal area. तो सी वाटर को क्या करते हैं, कम करते हैं। तो ये सारे फ़ायदे हो सकते हैं और कुछ मेजर्स बताए गए जिसके द्वारा हम क्या कर सकते हैं, वाटर को कंजर्व कर सकते हैं, ठीक। उसके बाद जो WATER HARVESTING होता है, इसके कुछ लोकल्स नेम्स हैं, जैसे कि जोहात्स, तालाब्स, कुंड्स, bamboo drip irrigation. ये सारे क्या है, ये सारे लोकल नेम है WATER HARVESTING के, ठीक है। हम जो वाटर हार्वेस्ट करते हैं उसे लोकली इस नेम से बुलाया जाता है, ठीक है। एक एक करके सबके बारे में देखते हैं। तो आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है कि जोहात्स क्या है, bamboo drip irrigation क्या है, तो ये सारे क्या है, ये WATER HARVESTING करने के तरीके हैं, ठीक है। देखते हैं सबसे पहला क्या दिया हुआ है कि bamboo drip irrigation. तो ये बेसिकली कहाँ होते हैं, ट्राइबल एरियाज में, यानी कि माउंटेनियस एरिया सब में, नॉर्थ ईस्ट के साइड में ये बहुत ज़्यादा पाए जाते हैं। तो यहाँ पे क्या होता है, एक मेन चैम्बर होता है, ठीक है। अगर आपके पास बुक होगा तो उसमें आपको क्लियरली दिखेगा। तो एक मेन चैम्बर होता है, ठीक है, और ये कुछ सपोर्ट के लिए ट्री लगाए जाते हैं, ठीक है।
फिर ये क्या है, वाटर डाइवर्जन डिवाइस। यहाँ से क्या होता है, वाटर डाइवर्ट करते हैं, यानी कि वाटर का फ्लो यहाँ से यहाँ आया, अब क्या करना है, अब इसको डाइवर्ट करना है। फिर सेम यहाँ, यहाँ भी वाटर डाइवर्जन हो रहा है, फिर सेम यहाँ, यहाँ भी वाटर डाइवर्जन हो रहा है, ठीक है। और फिर ये ऐसे प्लेस पे आ जाता है जहाँ पे वाटर को क्या करना है, स्टोर करके रखना है। तो इसी को, यानी कि जो बम्बू के थ्रू इरिगेशन हो उसे bamboo drip irrigation कहा जाता है। I hope आपको ये चीज़ समझ में आ गया होगा। तो bamboo drip irrigation क्या हो गया, बहुत ही अच्छा तरीका हो गया वाटर को हार्वेस्ट करने का। तो बेसिकली क्या होता है कि ये क्या होता है, हाईएस्ट एरिया से वाटर को ला के एक ऐसे एरिया में, यानी कि ये जो एरिया होता है जहाँ पे वाटर को हम क्या करते हैं, हार्वेस्ट करते हैं, वो सबसे नीचे वाला एरिया होता है, तो वो एक लोअर एरिया होता है, ठीक है। तो हायर एरिया से लोअर एरिया की तरफ क्या करते हैं हम, bamboo drip irrigation की यूज़ करते हैं। ओके, ये देखो लास्ट में इस तरीके से दिखता है। आप कभी नॉर्थ ईस्ट जाना तो पक्का देख के आना। ओके, नेक्स्ट है कुल। अब ये कुल क्या चीज़ है, कुल भी एक WATER HARVESTING MEASURES है। क्या है ये? Kul are water channels found in precipitous mountain areas. These channels carry water from glaciers to village in Spiti Valley of Himachal Pradesh and Jammu. तो कुल भी क्या है, एक वाटर चैनल है, और ये कहाँ फाउंड होता है, माउंटेनस एरिया में, ठीक है। ये जो चैनल होते हैं ये वाटर को ग्लेशियर से विलेज तक पहुंचाने में मदद करते हैं, है ना। ग्लेशियर क्या है, एक बहुत अच्छा सोर्स है वाटर के लिए। तो कुल में क्या होता है कि हायर एरिया यानी माउंटेन एरिया से ग्लेशियर लेके एक विलेज तक पहुंचाना, ये इसी को कुल कहा जाता है। ओके, और ये मेनली कहाँ प्रैक्टिस होते हैं, हिमाचल प्रदेश और जम्मू एरिया में। ओके, फिर क्या कहा जा रहा है कि where the terrain is muddy the kul is lined with rocks to keep it from becoming clogged. यानी कि जहाँ पे लैंड सरफेस क्या हो, मडी, कीचड़ होता है, तो वहाँ पे कुल को लाइन कर दिया जाता है रॉक से, ठीक है, to keep it from becoming clogged, यानी कि उसे गंदा होने से बचा सके। तो वहाँ पे क्या कर दिए जाते हैं, रॉक रख दिए जाते हैं, कुछ कुछ चट्टान रख दिए जाते हैं, ठीक है, तो वो वाटर को मडी होने से बचाते हैं। ओके, फिर है some kuls are 10 kilometre long and have existed for centuries. कुछ कुल्स जो है वो 10 किलोमीटर लॉन्ग है, ओके, और ये एग्जिस्ट करते हैं सेंचुरीज। फिर है the crucial portion of a kul is its head at the glacier which is to be tapped. This must be kept free of debris. और कहा जा रहा है कि जो इसका जो क्रूशियल पोर्शन है कुल का, वो कहाँ पे होता है, हेड एट द ग्लेशियर, यानी कि ग्लेशियर के हेड पे। अगर ये सपोज माउंटेन है तो यहाँ पे ग्लेशियर होते हैं, ओके, तो यहाँ पे क्या होते हैं, बहुत सारे डेब्रीज, यानी कि जो डेब्रीज मतलब क्या हुआ कि सपोज अगर वाटर फ्लो करते हैं तो उसके साथ बहुत ही छोटे छोटे पत्थर सब निकल के आते हैं ना, तो वो क्या होते हैं, वो पत्थर को क्या कहा जाता है, डेब्रीज। उसी तरह ग्लेशियर में भी कुछ कुछ छोटे छोटे पत्थर या अनवांटेड मटेरियल्स प्रेजेंट होंगे, उसी को डेब्रीज कहा जाता है। तो इसको क्या करना है, टैप करना है ना, ताकि क्या हो, ये डेब्रीज फ्री हो और सिर्फ वाटर का फ्लो हो, डेब्रीज नहीं। ओके, फिर in the village the kul leads to a circular tank from which the flow of water can be regulated. और विलेज आते आते, यानी कि यहाँ से स्टार्ट होते हैं और फिर सपोज और यहाँ पे विलेज में पहुँचते हैं तो यहाँ पे जो कुल होते हैं एक सर्कुलर टैंक बन जाते हैं और इस टैंक में क्या होता है, सारे वाटर को क्या कर दिया जाता है, कंजर्व कर दिया जाता है। ठीक है, तो ये बहुत अच्छा सोर्स है WATER HARVESTING की। ठीक है, तो इसी तरीके के बहुत सारे मेजर्स लिए जाते हैं हमारे इंडिविजुअल के द्वारा, कम्युनिटीज़ के द्वारा, अर्बन एरिया में, रूरल एरिया में, किस चीज़ के लिए, रेन वाटर को हार्वेस्ट करने के लिए। इसी तरीके से एक मेजर्स हमारे RASHTRAPATI BHAWAN में भी लिया गया है। क्या कहता है कि in RASHTRAPATI BHAWAN an underground tank of 1 lakh litre capacity has been constructed to store water for low quality use. Rain water from the northern side of roof and paved area surrounding RASHTRAPATI BHAWAN is diverted to it. क्या कहा गया इसमें कि हमारे RASHTRAPATI BHAWAN में 1 लाख लीटर कैपेसिटी का एक अंडरग्राउंड टैंक लगाया गया है। ठीक है, वो किस चीज़ के लिए यूज़ होता है, लो क्वालिटी यूज़। जैसे कि क्या हो सकते हैं कि वाटर के गार्डनिंग में कुछ साफ करने के लिए, ये सब चीज़ के लिए वो वाटर का यूज़ होता है। ठीक है, जो वाटर यूज़ किए जाते हैं वो rain water northern side of roof से कनेक्ट करके RASHTRAPATI BHAWAN में डाइवर्ट किया जाता है। ठीक है, तो ये एक डायग्राम दिया गया है आपके बुक में, अगर बुक है तो उसमें बहुत अच्छे से क्लैरिटी आएगी, मुझे तो उतने अच्छे से दिखाई नहीं दे रहा, फिर भी मैं कोशिश करती हूँ आपको बताने की। तो ये एक टैंक है और यहाँ पे वाटर को गैदर किया जाता है और यहाँ पे एक पंप लगा हुआ है, फिर इसके थ्रू यहाँ पे वेल है, यानी कि इस तरीके से क्या कर सकते हैं, वाटर को एक जगह पे कैरी करके रख सकते हैं। ठीक, अगर आपके पास बुक होगी तो बहुत अच्छे से क्लैरिटी आएगी फ्रेंड, प्लीज़ इसे आप अच्छे से पढ़ लेना। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है कि two dug wells are use to store overflow from the 1 lakh litre rain water storage tank. Another dry open well is recharged with rainwater from the southern side of the roof and runoff from the staff residential area. A distilling tank is used to remove pollutants from the water passing into the recharge well.
तो क्या कहा जा रहा है कि दो डग वेल का यूज़ हुआ है वाटर को स्टोर करने के लिए। अगर उस रेन वाटर का फ्लो एक लाख लीटर के ओवर है तो उसमें स्टोर कर दिया जाएगा, ओके। और दूसरा जो ड्राई ओपन वेल है उसे रिचार्ज किया जाता है southern side of the roof, यानी कि साउथ में जो रूफ है उससे जो वाटर आता है फ्रॉम स्टाफ रेसिडेंशियल एरिया, है ना। तो ये सारे RASHTRAPATI BHAWAN के बारे में बताया जा रहा है कि RASHTRAPATI BHAWAN के साउथ में जो स्टाफ रेसिडेंशियल एरिया है वहाँ से जो पानी आता है उसे दूसरे ड्राई ओपन वेल में क्या कर लिया जाता है, स्टोर कर लिया जाता है, ठीक है। और फिर एक डिस्टिलिंग टैंक है जिसका काम क्या है, remove pollutants from the water, यानी कि जितने भी पॉल्यूटेंट्स वाटर में प्रेजेंट होंगे उसे क्या करेगा, ये रिमूव करेगा और इसे रिचार्ज वेल में डालेगा। तो I hope अब आप इस चीज़ को देखोगे तो बहुत ज़्यादा क्लैरिटी आएगी, ठीक है। तो इतना ही था RASHTRAPATI BHAWAN के बारे में बताया गया। एक case study दिया गया है WATER HARVESTING MEASURES by Hyderabad Metropolitan Water Supply and Sewage Board. तो ये बताया गया है कि इस स्टडी में कि इसको एक एम्बिशियस प्लान के, अ, अकॉर्डिंग सेट किया गया है, ठीक है। और इसमें बहुत सारे सेवरल WATER HARVESTING MEASURES लिए गए हैं, किस किस सिटी में, हैदराबाद और सिकंदराबाद में। और इसमें बहुत ही ज़्यादा एक्टिव इन्वॉल्वमेंट है पीपल का to improve ground water level, है ना। हमारे सदर्न इंडिया में क्या है, वाटर की बहुत ज़्यादा स्कार्सिटी है, तो इसी चीज़ को देखते हुए वहाँ की जो वाटर सप्लाई बोर्ड है वो एक मेजर्स लिए हैं कि हैदराबाद और सिकंदराबाद के एरिया में बहुत ज़्यादा एक्टिव इन्वॉल्वमेंट है पीपल का, किस चीज़ के लिए, इम्प्रूव ग्राउंड वाटर लेवल के लिए, ठीक है। और WATER HARVESTING MEASURES को किस स्कीम के यानी कि किस प्रोग्राम के अकॉर्डिंग चलाया जा रहा है, नीरू मीरू, यानी कि नीरू मीरू का मतलब क्या होता है, वाटर एंड यू, ठीक है। इस प्रोग्राम के अकॉर्डिंग WATER HARVESTING MEASURES को बढ़ावा दिया जा रहा है, ठीक है। इसमें क्या-क्या इंक्लूड किया जाता है, construction of a recharge pits और मिनी ट्रीटमेंट यूनिट, यानी कि वाटर को ट्रीट करने के लिए कुछ प्लांट लगाना है जो कि क्या करे, वाटर को इम्प्रूव करे और वाटर, ग्राउंड वाटर लेवल को इंक्रीज करे। और इसमें बहुत डिफरेंट ओपिनियंस के पीपल है, जैसे एक्स सर्विसमैन यानी कि जो रिटायर हो चुके हैं उसके वर्कर, कुछ रिटायर्ड ऑफिशियल्स, वुमेन का कुछ ग्रुप्स, कुछ एन जी ओज, ये सारे क्या करते हैं, लोगों को मोटिवेट करते हैं, स्कीम के बारे में बताते हैं कि किस तरीके से, किस टेक्निक से हम वाटर को हार्वेस्ट कर सकते हैं। कुछ ट्रेंड ग्रुप रहते हैं जो कि क्या करते हैं, कम्युनिटीज़ तक रीच करते हैं और मोटिवेट करते हैं पीपल को कि आप भी इस तरीके से करो, और उन्हें बताते हैं कि क्या इंपॉर्टेंस है rainwater harvesting की, इसकी क्या बेनिफिट है।
ठीक है। तो रिसेंटली में स्ट्रैटेजी के अकॉर्डिंग बोर्ड जो है, ये वाटर बोर्ड, ये क्रिएट किया है एक वाटर सोल्जर्स को, ठीक है, जो कौन होते हैं, एक्स सर्विसमैन। और ये प्रपोज किया है कि इसमें स्टूडेंट कम्युनिटी को भी इन्वॉल्व करना है, सो दैट कि स्कूल और कॉलेजेस और अदर इंस्टीट्यूशंस ये लोग भी क्या करें, कंट्रीब्यूट करें वाटर टेबल के इम्प्रूवमेंट में। तो ये एक बहुत ही अच्छा अप्रोच है कि वाटर के कंजर्वेशन के लिए हम सारे ग्रुप, सारे कम्युनिटीज़ को इन्वॉल्व करेंगे और अच्छे तरीके से ग्राउंड वाटर लेवल को इंक्रीज़ करेंगे। तो आई होप आपको ये सारी चीज़ समझ में आ गए होंगे। नेक्स्ट क्लास में मैं बात करूँगी कि वाटर को किस तरीके से कंजर्व किया जा सकता है, क्या-क्या टेक्निक हो सकते हैं जिससे, जैसे कि सी वाटर भी बहुत ज़्यादा अमाउंट में प्रेजेंट है, तो उसके थ्रू हम ड्रिंकिंग वाटर यानी कि यूजेबल वाटर को कैसे निकाल सकते हैं। तो ये सारे कुछ चीज़ बच गए हैं जो मैं आपको नेक्स्ट क्लास में पढ़ाऊंगी। तो आई होप आपको लेक्चर समझ में आया होगा। कहीं भी कोई भी डाउट बचता है तो आप मुझसे पूछ सकते हो। और मैं उम्मीद करती हूँ कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके मेरे वीडियोस को बहुत आगे शेयर करोगे। Thank you so much friend, have a good day.